तो ये किचन में मेरे सारा काम फैला हुआ है, बर्तन माज दूँगी और जो मजा हुआ बर्तन है वो रैक में रख दूँगी। और इधर मैंने सोची थोड़ा पहले सिर पे ऑयल लगा लेती हूँ, तो बाल झड़ रहा है दोस्तों बहुत, तो मैंने सोची एलोवेरा जेल मिक्स करके नारियल तेल के साथ और सिर पे मसाज कर लेती हूँ। तो कभी लगाती नहीं हूँ दोस्तों, तो मैं टाइम निकाल के अपना निकाल के लगा रही हूँ। फर्स्ट बार लगा रही हूँ एलोवेरा जेल लगा के, ऐसे तेल लगा लेती हूँ, लेकिन ये एलोवेरा जेल काट के लगा रही हूँ। पहला बार देखती हूँ क्या रिजल्ट आता है। एक दिन रख के दूसरे दिन मैं सिर धो लूँगी और उसके बाद तेल लगाने के बाद ये एक दिन पहले आया था बाबू और दीदी है पड़ोस में, पड़ोस का, तो आती है, मैं भी जाती हूँ उसके घर और ये लोग भी आती है। अच्छा लगता है, मिलजुल के हम लोग रहते हैं और बातचीत करते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। उस समय टाइम बीत जाता है गप करते करते, पता ही नहीं चलता है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं आराधना आप लोगों को स्वागत करती हूँ Mera parivar चैनल में। तो दीदी लोग ये वो पहले का बना रखी थी वीडियो, आए थे तो, तो उसके बाद मैं सोची ये दिखा देती हूँ। फिर साग काट ले का धो के रख देती हूँ, दो तीन बार पानी से धो ली हूँ। और मेरे बड़ा वाला बेटा का खांसी हो रहा है तो मैंने सोची थोड़ा काढ़ा बना देती हूँ, तो मैं भी दिखा देती हूँ थोड़ा आप लोगों के साथ, तो क्या पता किसी का फ़ायदा हो जाए। तो मैंने अदरक डाल, अदरक थोड़ा सा काट के डाल रही हूँ, लौंग और गोल मिर्च डाली हूँ। ये तुलसी के पत्ता है, बीज है, डंठी पंटी सब है, मैंने सुखा के रख दी थी। और ये काली मिर्च, लौंग और अदरक इसको कूट के ये डाल दूँगी। मेरे कूटने वाला नहीं है तो मैंने गिलास में ही कूट लेती हूँ और कूट के इसमें डाल देती हूँ, मिला देती हूँ। और पानी डालूँगी, थोड़ा सा पानी डाली थी मैंने तो थोड़ा सा और डाल दी, आधा गिलास डाली थी पहले, आधा गिलास और डाल दी हूँ। एक गिलास पानी, ये रामदेव बाबा का काढ़ा है तो इसको भी डाल दिया हूँ। खांसी का रामदेव बाबा का काढ़ा है, बहुत अच्छा काढ़ा है, तो बहुत फ़ायदा होता है। मैंने इसे और मिला के इसमें तुलसी पत्ता, अदरक सब मिला के और बना देती हूँ, तो बहुत फ़ायदा मिलता है दोस्तों। और ये मैंने खौलाऊँगी अभी। और गुड़ डाली थी पहले ही, तो इसको अच्छी तरह से गुड़ को पिघालने के लिए थोड़ा चला देती हूँ चम्मच से। और इसको एक गिलास पानी को आधा गिलास पानी जब हो जाएगा खौलते खौलते, तो मैंने इसको डाल के मेरे बेटा को दे दूँगी। थोड़ा ठंडा होगा तो अब पिएगा वो।
एकदम गरम गरम नहीं पीना है, थोड़ा ठंडा हो जाएगा, हल्का गरम रहेगा तो मतलब उंगली डालने लायक गरम रहता है, दे तो इस टाइप के गरम रहेगा तो मैं डाल दूँगी। उसके बाद मैंने आ गई हूँ इधर और काटने के लिए methi ke sag है, धो के जो रखी हूँ तो उसको भी काट दूँगी और baigan aalu के साथ बनाऊँगी दोस्तों। तो नया तरीका से baigan aalu और मेथी बनाऊँगी, तो आप लोग बना के देखिएगा ये मेरे तरीका से एक बार, बहुत टेस्टी लगता है दोस्तों खाने में, चावल के साथ, गरम गरम चावल के साथ। और ये खाइएगा, बहुत टेस्टी बनता है और टेस्टी खाने में लगता है और फ़ायदेमंद भी है। मेथी खाना चाहिए। तो मैंने काट टमाटर वमाटर सब काट लिया हूँ और आ गई हूँ। अब प्याज और लहसुन मैंने काट लूँगी और प्याज लहसुन काटने के बाद तब तक इधर कढ़ाई मेरे गर्म हो जाएगा। तो कढ़ाई गर्म होने के बाद मैंने इसमें तेल डाल दिया हूँ। दोस्तों तेल ख़त्म हो रखा है सारा, मैंने तेल जितना था डाल दिया, अब लाना पड़ेगा। तो तेल गरम हो गया तो मैंने इसमें लहसुन डाल दिया हूँ और फिर प्याज डाल दूँगी। प्याज डालने के बाद इसमें फ्राई करूँगी, थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा। उसके बाद मैंने बैगन डाल दूँगी इसमें और बैगन डालने के बाद इसमें नमक हल्दी डाल दूँगी थोड़ा। और नमक हल्दी डालने के बाद इसको अच्छी तरह से फ्राई करूँगी और नमक हल्दी डाल के अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा। उसके बाद थोड़ा सा जब फ्राई हो जाएगा तो आलू डाल दूँगी इसमें। तो दोस्तों नमक बैगन के हिसाब से डालती हूँ और फिर आलू के हिसाब से भी डालूँगी नमक। और ये आलू डाल देती हूँ। आलू डालने के बाद इसमें भी मैंने स्वाद अनुसार नमक और हल्दी डाल दूँगी। फिर नमक डाल दी हूँ और फिर हल्दी डाल दूँगी। हल्दी डालने के बाद इसको भी थोड़ा सा फ्राई करूँगी और थोड़ा फ्राई होने के बाद इसमें मैंने टमाटर और हरा मिर्ची जो काट के रखी हूँ तो उसको भी डाल दूँगी। दोस्तों इसमें दो टमाटर है, थोड़ा बड़ा साइज़ के टमाटर है, एक एक छोटा साइज़ के टमाटर है, तो दो टमाटर है, हरा मिर्ची चार पाँच है तो मैंने डाल दिया। हरा मिर्ची आप स्वाद अनुसार आप अपना हिसाब से डाल सकते हैं। और थोड़ा सा हल्दी और डाल देती हूँ क्योंकि साग डालूँगी। और डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाल देती हूँ। डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स करके पकाऊँगी और थोड़ा पकाऊँगी। पकाने के बाद दोस्तों देखो थोड़ा देर बाद अच्छी तरह से पक गया है और मसाला भी फ्राई हो गया है। इसमें मैंने अब डाल दूँगी methi ke sag। Methi ke sag डालने के बाद थोड़ा डालने के बाद मिक्स कर लेती हूँ, फिर थोड़ा डालने के बाद फिर मिक्स कर लूँगी।
इस तरह से करके और फिर सारा डाल दूँगी, क्योंकि भर जाएगा ना तो फिर चलाने में, मिक्स करने में बनेगा नहीं, गिरेगा। तो इसीलिए लास्ट में डालने के बाद मैंने ढक देती हूँ। ढकने के बाद देखो दोस्तों, थोड़ा देर बाद, पाँच मिनट बाद ये कैसे गल गया है तो कम हो गया। अब जो है ना इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। अब अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद फिर इसको ढक के रख दूँगी, थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो दोस्तों थोड़ा देर बाद मैंने देख रही हूँ, निकाल के देखो दोस्तों इतना अच्छा से पक गया है और मेरे साग बन गया, मेथी, baigan aalu और बहुत टेस्टी बना है दोस्तों। आप लोग गरम चावल के साथ खा के देखिएगा। तो आज के वीडियो यहीं तक, अगला वीडियो में फिर मिलेंगे कोई अच्छा सा recipe लेके। तब तक के लिए बाय, नमस्कार दोस्तों।